कोई भी अनपड़ियां कम पड़ा लिखा व्यक्ति इन पांच व्यवसायां को शुरू करके कर सकता है अच्छी खासी मोटी कमाई जदि आप ऐसे लोगों को जानते हैं जो की कम पड़े लिखे हैं या किसी कारणवश अशिक्षित ही रह गए हैं और इस वचास से उनके पास कमाई का कोई साधर नहीं है तो उन्हें आप कुछ पैसे कमाने वाले बिजनस के आइडियाज दे सकते हैं एसे लोगों के लिए कुछ बिजनस आइडियाज आज किस्वीजियो में हम आप को बताने चा रहे हैं वीजियो को अंध तक जरूर देखें कम पड़े लिखे लोगों के लिए बिजनस के आइडियाज सुबह होते ही जब दर्वाजे की घंटी की आवाज आती है तो उसी के बाद से आपके दिन की शुरुवात होती है ये घंटी बजाने वाला दूद वाला होता है जो कि रोज सुबह से लोगों के घर घर जाकर दूद देते हैं दूद देने का काम करने वाले लोग अधिकतर अनपढ़ होते हैं या फिर जादा पड़े लिखें नहीं होते हैं ऐसे लोगों के लिए घर में जाकर दूद देना ही आजीनिका का साथन बन जाता है लेकिन आप सूच रहे होंगे कि ये दूद वाले खुद की डेरी खोल सकते हैं उन्हें लोगों के घर में दूद की होम डिलिवरी करने की आवशक्ता क्या है तो हम आपको बता दें कि दूद डेरी खोलने के लिए उनके पास पैसे नहीं होते हैं और अगर वो अपनी डेरी पिलें तो लोगों को दूद जेरी में दूद लेने की बजाए उसकी होम डिलिवरी जादा पसंद आती है इसके लिए वो जादा पैसे देने को भी तयार हो जाते हैं इसलिए इससे लोगों की कमाई जादा होती है कम पढ़े लिखे लोगों के लिए गारी धुलाई सेंटर खोलना भी पैसे कमाने का बेहतरीन अफसर साबित हो सकता है क्योंकि आज की समय में अधिकतर लोगों के पास गाड़ी होती है ना सर्फ दो पहिया वहान बल्कि चार पहिया वहान भी आज के समय में अधिक्तर लोगों के पास होते हैं यदि आप कम पढ़े लिखे हैं या आप ऐसी लोगों को चानते हैं जो कि अनपढ़े या कम पढ़े हैं उन्हें आप ये बिजनस करने की सरा दें इससे बहुत जादा लाब होगा इसमें आपको 15-20,000 रुपे तक की प्रतिमा आमधनी हो सकती है सबजी का बिजनस गाउं के अनपढ़े या कम पढ़े लिखे लोगों के लिए अगला बिजनस आइडिया है सबजी का बिजनस इस बिजनस में आपको रोज मंडी से सबसी सस्ते दामों में खरीद कर उसे अपने मुनाफी के साथ बेशना होगा जुसे आपकी अच्छी आमधनी हो सके सबसी एक ऐसी चीज है जिसे लोग रोज ताजी खरीते हैं इसके लिए वो अधिकतर बाजार जाते हैं इस बिजनस को शुरू करने में जादा निवेश की भी आवशकता नहीं है आप रोज सबसी लगबक 300 रुपए में खरीद कर उससे प्रतिदीन 1000 रुपए तक की कमाई कर सकते हैं पंचर एवं हवा बिजनस गाड़ी चाहे चोटी हो या बड़ी जब वो पंचर होती है तो उसके टायर एवं ट्यूप को ठीक कराने के लिए लोगों को पंचर की दुकान में उसे लेकर जाना पड़ता है इस बिजनस को करने के लिए शिक्षित होना आवशक न रेको चाहए स्टॉल करको हमारे देश में लोगों की सुबां चाहे के साथ होती है वो सबसे पहले पर चाहए और दिन में भी जब वो अपने कांग से फृ होते हैं तो चाह प्रूत पर दिखाई देता है और ये स्टॉल लगाने वाले लोग अधिकतर कम पड़े लिखे या गाउं देहाद के लोग होते हैं लेकिन यही लोग आज प्रतिमा दस से बारा हजार उपे तक ही कमाई कर रहे हैं अता है आपके लिए यह विवसाय करना बहुत फायदेमंद हो सकता ह इसे करने में आपको कुछ जादा निवेशिक नहीं करना है बस आपको जो भी निवेश करना है वो चाय बनाने के लिए उप्योग होने वाले बरतन एवं ठेले आदी की ही आविशकता होती है तो ये थी कुछ आसान से कम पढ़े लिखे और अशीक्षित लोगों के लिए बिजनस आइडियाज इसे कोई भी व्यक्ति जिने पढ़ना लिखना नहीं आता है वो शुरू कर सकता है और पैसे कमा कर अपना घर चला सकता है